ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभू। किस्मत आपकी ख़राब है। ख़राब किस्मत को सही करने के लिए आपको कौन से कदम उठाने चाहिए? ख़राब किस्मत है उसे सही करने के लिए कौन से उपाय, कौन से प्रयोग हमें हमारे लाइफ में करना चाहिए? जब कभी भी किसी व्यक्ति की किस्मत ख़राब होती है तो उसके मन में एक नकारात्मकता घर कर लेती है। वो कुछ भी अच्छा नहीं सोचता है, उसका सोचने की शुरुआत ही एक नकारात्मक व्यू से होती है कि नहीं होगा, अरे ऐसा चीज़ें हमसे नहीं होगी। और एक नकारात्मकता उसके इर्द गिर्द इतना सारा एक माहौल ख़राब करके रखती है कि वो जो कार्य कर रहा है उसमें भी मन उसका नहीं लगता है और धीरे धीरे उसे आर्थिक नुकसान होना शुरू हो जाता है। धीरे धीरे वो मेंटल तौर पर भी चीज़ें ख़राब हो जाती है और वो चारों तरफ से घिर जाता है। ऐसी परिस्थिति किसी भी बुरे किस्मत वाले व्यक्ति के साथ हो सकती है। और ये जो बुरी किस्मत है, दरअसल ये एक बहुत बड़ा उनका मन का वहम है। उस वहम को इस तरह से समझना चाहिए कि जितनी सारी चीज़ें बुरी किस्मत के बारे में हमारे मन में चीज़ें शुरू होती है, ये राहु की वजह से शुरू होती है। राहु एकमात्र ऐसा ग्रह है जो व्यक्ति को हमेशा भ्रम में रखता है। भ्रम कि जो चीज़ें है ही नहीं, उन चीज़ों के बारे में सोचकर हम परेशान होते हैं। ऐसी परिस्थिति में व्यक्ति जब सही नहीं सोच पाएगा तो सही डिसीजन नहीं ले पाएगा, सही डिसीजन नहीं ले पाएगा तो आर्थिक रूप से नुकसान होगा, पारिवारिक रूप से, और चीज़ें जो है उसकी उलझते जाएगी। और जितना व्यक्ति उलझेगा फिर उन्हें सुलझाने की कोशिश करेगा और उलझाने और सुलझाने में वो हमेशा फंसा हुआ रहेगा। इसलिए आप जितना हो सके इस दरमियान इस तरह की परिस्थिति किस्मत को मजबूत करने के लिए खुद को मौन धारण करना शुरू करें। मौन धारण करते वक्त अपने गुरु मंत्र का जप करें, मौन शुरू करें। तीस मिनट से शुरू कर सकते हैं, बीस मिनट से शुरू करते हैं। मौन धारण करके अपने गुरु मंत्र का जाप करें। नहीं कोई मंत्र तो नमः शिवाय का जाप करें। नियमित बजरंग बाण का पाठ आप अवश्य रूप से करें। यह सभी प्रयोग, दोनों प्रयोग आपकी जितनी खराब किस्मत है, सीधा राहु से जुड़ा हुआ है। राहु को एक संबल मिलेगा और राहु से संबंधित जितने सारे आपकी कुंडली में विकार हैं उन्हें वो ख़त्म कर देगा और धीरे धीरे आप खुद अपनी लाइफ में इम्प्रूवमेंट देखेंगे और एक बहुत बड़ा सकारात्मक बदलाव देखेंगे। ओम नमः शिवाय।